हलो दोस्तों आज मैं आप सब के सामने किसी की लाइफ की टू स्टोरी बताने जा रही हूँ हमने अक्सर देखा है टीवी में कि परदेशों में कोई किसी का साथ नहीं देता और मैं एक लड़की एक लेडी जिनके साथ पिछले दो महने से बात कर रही हूँ वो बहुत ही सीरियस मेंटल प्रॉब्लम में चल रही है ना उससे नीद आती है ना उसकी हेल्थ ठीक रहती है उसे ऐसा लगता है कि उसकी दुनिया ही लुट गई इतने बड़े जहान के होते हुए भी उसे कुछ समझ नहीं आता जब मैरी उससे सबसे पहले बार बात हुई तो बिलकुल खामोश थी उसकी आँखों में कुछ चमक नहीं थी जिन्दगी से हार चुकी थी वो मैंने उसे प्रॉमिस किया कि मैं उसे सुपोर्ट करूँगी और उसका साथ दूँगी तो धीरे धीरे उसने मुझे अपनी स्टोरी बताने शुरू की उसका नाम बानी है बानी एक बहुती मीडियम क्लास फैमली में पैदा हुई उसके फादर जो थे गौवर्मेंट एम्पलॉई थे तीन भेने थी और उसके फादर जो है बानी को उसकी ग्रैंड मदर के पास छोड़के उसके बाकी दो सिस्टर्स को लेके ट्रांसफर हुई और वहां चले गए उनकी दोनों सिस्टर्स की बहुत अच्छी से एजुकेशन हुई पर बानी की एजुकेशन गाओं में हुई बानी को अपनी मां से बहुत ज़्यादा प्यार था पर ये बात समझ के कि उसके फादर ये कहते थे कि हम पूरे बच्चों की एजुकेशन अफोर्ड नहीं कर सक तो बानी को अपनी ग्रैंड मदर के पास ही रहना था और बानी की basic education एक government school में हुई उसकी ग्रैंड मदर के पास पर बानी पढ़ाई में बहुत ही होशार थी उसे हर चीज में first prize मिलता था वो खेल कूद में बहुत आगे थी हर चीज में आगे थी पर ग्रैंड मदर के पास र कि वो ग्रैंड मदर के पास रहे तो सब लोग उसे बहुत ही नीच नजरों से देखते थे क्योंकि उसकी ग्रैंड मदर को pension मिलती थी और वो पूरी pension जो है बानी की उपर लगा देती थी तो बानी सब के आँखों में चुपती थी इस तरव बानी का बच्पन इतना उससे परिशान रहते थे पर उसके साथ खुश रहते थे धीरे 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 बानी बढ़ी होती गई और उसकी ग्रैंड मदर बहुत बुजर्ग हो गई और एक टाइम आया कि बानी को रख नहीं सकी और बानी को अपने माबाब के पास वापिस जाना पड़ा जब बानी अपने माबाब के पास वापिस गई तो उसे माबाब का प्यार कभी नहीं मिला क्योंकि उसकी परवरिश गाओं में होई थी शहर में नहीं होई थी उसके बाकी बहने शहर के कॉन्वेंट स्कूलों में पड़ी थी और बानी गाओं के एक छोटे से स्कूल में प उससे बड़ी प्रॉब्लम तब हुई, जब गाउं के छोटे से स्कूल से निकाल के बानी को इंगलिश मीडियम कॉन्वेंट स्कूल में डाला गया, तो बानी को कोई बात समझ नहीं आती थी, उसे इंगलिश बिलकुल नहीं आती थी, और उसकी इस बात को घर में कोई नहीं समझ सकता था, उसकी मा इतनी educated नहीं थी, उसके फादर जब उसे पढ़ाते थी उसे बहुत मार पढ़ती, और बानी को इस बात की समझी नहीं आती, कि मुझे मार किस बात के लिए पढ़ रही है, इसलिए बानी का मन अपने माबब के पास नहीं लगता था, वो हर बात, हर अपने ग्रैंड मदर को याद करती, और उसके दिमाग में माबाप की जगए उसकी ग्रैंड मदर बस चुकी थी, उसके दूसरे sisters के साथ भी उसकी इतनी ज़्यादा close था नहीं हुई, क्योंकि भीश में बहुत बड़ा gap था, गाउं में पली बड़ी बानी, शहर के महोल को सूट नहीं हो रही थी, धीरे धीरे करते करते बानी की पढ़ाई पूरी होती रही, और एक दिन बानी की शादी हो गई, बानी शादी करके अपने ससुराल में गई, शादी से पहले जिन घर में शादी होने वाली थी, दहेज की कोई भी डिमांड नहीं थी, जैसे ही शाद पानी ने अपने फादर से कहा कि दहेज नहीं दे सकते तो मेरी शादी मत करो क्योंकि मेरी दूसरी भेने भी हैं, उनकी भी स्टडी होगी, उनके भी केरियर होगा, उनकी भी शादियां होगी और आपको रिटायर्मेंट में जो पैसा मिला है आप अगर शादी में लगा तो आप अपनी future के लिए क्या रखोगे बानी बहुत ही समझदार बहुत ही सुजड़ और बहुत ही हिम्मत वाली लड़की थी किसी तरीके से नॉर्मली शादी हो गई पर सस्राल वालों की दहेज की जो डिमांड थी उसने बानी के गुणों को कभी भी उपर नहीं आने दिया बानी बहुत प्यार करती थी अपने सस्राल वालों से पर जो दहेश की मांग में की गई कार और जो चीजे उन्होंने लिस्ट में लिखी थी वो ना होने की वज़े से बानी को कभी सतकार, कभी प्यार नहीं मिला बानी का जो पती था वो बहुत ही ज़ादा अपने माबब की कंट्रोल में था उसे ये समझ ही नहीं थी कि मेरी जिन्दगी किसी के साथ जुड़ चुकी है और इसका डिसीजन लेना भी मेरा हक है पर उसने अपनी जिन्दगी के हर डिसीजन अपने पेरेंट्स पे छोड़ दिये और उसके पेरेंट्स ने उस लड़की के साथ बानी के साथ बहुत ही बिकार बहेव किया बानी को शादी होते ही फिट्स का अटेक होने लग गए वो प्रेगनेंट हो गई मुझे हिम्मत भी नहीं हो रही कि मैं आपको ये सब कैसे बताऊं जैसे उसने मुझे बताया उसकी आँखों में सिर्फ आंसू थे पर मुझे इस बात की खुशी है कि उसने आंसू निकाले और किसी तरिके से बानी को घर से निकालने की कोशिश शुरू हो गई बानी को दहेज की मांग दे के अपने मैके में भीजा जाता पर बानी बहुत समझधार थी उसे पता था कि मेरा फादर मुझे और दहेज नहीं दे सकता तो वो कुछ भी नहीं मांगती और थोड़े दिनों में पेरंट्स उसे वापिस छोड़ाते ऐसे करते करते बानी के उपर अत्याचार बढ़ते गए बानी की हर बात पे उसके सस्रॉल वाले उसकी सास और सस्रॉल बहुत परिशान करने लगे क्योंकि उसका जो पती था वो अपने माबाप की सामने कुछ नहीं बोल सकता था वो उन्हें बहुत रिस्पेक्ट करता था ऐसे करते करते जब बानी के दो बच्चे हो गए और उसके पती को अब भी ये चीज़ का एसास ने हुआ कि मेरे परिवार क्या है छोटी छोटी चीज़ों की जरूरतों के लिए वो बानी को परिशान करने लगा क्योंकि उसका कोई लक्षे नहीं था उसे ये पता नहीं था कि मुझे लाइफ में क्या करना है और ससुराल वालों के बानी की उपर अत्याचार बढ़ने लगे मेंटली टॉर्चर शुरू हो गया जब बानी उनको कुछ कहती तो देहेज की बात करके या कुछ होर बाते करके उसे चुप करा दिया जाता उसके माबाप की बहुत ज़्यादा इंसल्ट की जाती बानी अंदर ये अंदर घुटती गई घुटती गई पर उसे एक चीज का विचार था कि मेरे माबाप ये मैं शादी नहीं करना चाते थे मैंने ये शादी की है, तो मुझे किसी भी तरीके से ये शादी को निभाना है, और वो कोशिच करती रही, एक दिन ऐसा आया कि अपनी बेसिक जरूरतों को पूरा करने के लिए बानी के पती को बाहर जाना पड़ा, जैसे ही बानी का पती बाहर गया, उसके सस्राल वालों ने उसकी शादी के सारे सब्बूत मिटा दिये, शादी की सारी फोटों फार दी, अब बानी के पास कोई प्रूफ नहीं था, कि उसका पती उसका पती है, बानी के पास दो बच्चे थे, जो की स्कूल में जाते थे, जि एक खाना देना पड़ता था, कपड़ा देना पड़ता था, पर उसके सस्रॉल वालों ने उसकी हर चीज की जिमिदारी उठाने से मना कर दिया, और बानी के सामने अब दो बच्चे थे, और वहाँ जाते ही किसी वज़े से उसके पती को जेल हो गई, उसका खर्चा उठाने वाला कोई भी नहीं था, ना उसके पती से उसकी बात होती, बानी को यही बताया जाता कि तेरे पती ने दूसरी शादी कर ली है, अगर वो कोई पैसा कमाएगा तो उसके उपर हमारा हक होगा, तेरा कोई हक नहीं होगा, बानी दबती गई, दबती गई, उसने बहुत ही प उसने नौकरी के साथ एक छोटा सा बिजनस शुरू कर लिया। वो बिजनस चल गया और उसने कपड़े सिलाई का काम शुरू कर दिया। तो उसमें धीरे धीरे उससे काफी प्रॉफिट होने लगा। पर उसके सस्राल वाले फिर भी उसके पास आते तो उसे तंग करते उसे टॉर्चर करते। कभी उसे अपने सस्राल वालों की सपोर्ट नहीं मिली। अगर उसके माबाब उसके पास आते तो उन्हें भी बहुत बेज़ित होना पड़ता। बानी अपनी जिंदिकी से बहुत परेशान हो चुकी थी, बानी जिंदिकी की इस कश्मकश्च से लड़ रही थी, और तबी उसे बिमारी शुरू हो गई, क्योंकि जब बन इनसान को बहुत ही परेशानी आती है, और उसे कोई सुनने वाला नहीं होता, और जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा होती हैं, समाज से लड़ नहीं सकता इनसान, एक जवान लड़की कहां जाए, क्या करें?